हेलो एवरीवन, वीडियो स्टार्ट करने से पहले ये बता दूं कि ये वीडियो थोड़ा सा लंबा जाए क्योंकि ये वीडियो मेनली न्यू यूज़र्स के लिए बनाया गया है। तो डिस्क्रिप्शन में सारे डिटेल्स दे दूंगा कि कहाँ पे किस portion को रखा है मैंने, जैसे ट्रिक्स वाले कहाँ पे रखे हैं मैंने, Autoclicker का कहाँ रखा है मैंने, वो सब मैं अभी बता दूंगा आपको। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले मैं Autoclicker के बारे में बता देता हूँ, जिससे काफ़ी ईजी हो जाता है। तो Autoclicker को यूज़ कैसे करते हैं, ये आइकन है Autoclicker का, इसको ओपन करना है एंड यहाँ पे आपको जाना है मल्टी टारगेट मोड में। मल्टी टारगेट मोड में जा कर के यहाँ पे इनेबल पे क्लिक करो एंड न्यू कॉन्फ़िगरेशन। इसमें क्या है कि आपको बार बार आपको सेट नहीं करना है, यहाँ पे ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा। मैं बता रहा हूँ कैसे। तो सबसे पहले क्या करना है कि किसी की प्रोफाइल पे जाना है एंड इसको एक बार सेट कर लेना है। यहाँ पे प्लस पे क्लिक करोगे तो वन आ जाएगा, टू आ जाएगा, ऐसे ही करके आपको सेट करते जाना है। मिडल में रखते जाओ सबको। इसको ज़्यादा देर प्रेस करोगे तो यहाँ पे टाइमर आ जाएगा, तो टाइमर से उतना कोई दिक्कत नहीं, कैंसिल कर देना। तो इसको सेट करते जाएंगे हम लोग। जैसा कि ये सेट हो चुका है तो कई लोग क्या सोचते हैं कि हो गया काम मेरा पूरा, लेकिन यहाँ पे काम पूरा नहीं हुआ। अगर आप यहाँ पे अगर आप ओपन करोगे तो ये हमेशा क्लिक होता रहेगा, एनी टाइम क्लिक होता रहेगा और ये पॉज नहीं होगा। इसको क्या करना है, पहले सेटिंग में जाना है, सेटिंग करना है इसका, इसकी सेटिंग में जाना है आपको। एंड यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है यहाँ पे रन इंडिफिनिटली, तो इसको नहीं सिलेक्ट करना है। अमाउंट ऑफ टाइम जो लिखा है उसको भी नहीं सिलेक्ट करना है। नंबर ऑफ साइकिल में जाना है एंड नंबर ऑफ साइकिल में वन पे क्लिक करके सेव कर लेना है। जब सेव कर लोगे then अब देखो यहाँ पे मैं प्ले कर रहा हूँ तो एक बार टैप होके ऑटोमेटिक रुक जाएगा। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको, Autoclicker का ये काम इतना ही है। मान लेते हैं कि ये कट कर दिया, अब क्या होगा, फिर हमको दोबारा सेट करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। आपको वापस से आना है Autoclicker पे, इनेबल पे क्लिक करोगे तो कॉन्फ़िगरेशन फोर था मेरा, तो कॉन्फ़िगरेशन फोर पे आप क्लिक करोगे ऑटोमेटिक ये आ गया। आपको वापस स्टार मेकर पे जाओगे तो वहाँ पे दिख जाएगा, रुको दिखा रहा हूँ। ये एरो पे क्लिक करोगे तो आ जाएगा सारा। Autoclicker का काम खत्म। अब आते हैं नेक्स्ट पे, हमारा जो आईडी कैसे बनाना है उस पे आते हैं। मान लेते हो आप किसी ग्रुप में, तो आपको इस तरह का एस I D मिलेगा, following list S I D updated. तो इसको क्या करना है, इसको आपको कॉपी कर लेना है या फिर कट कर लेना है। तो इसको कॉपी कर लेता हूँ मैं एंड अब हम लोग आईडी बनाना स्टार्ट करेंगे।
आईडी बनाने के लिए लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है कहाँ से बनाए। तो एक साइट है, वेबसाइट, गूगल पे आप सर्च करोगे ईमेल जनरेटर, तो ईमेल जनरेटर साइट आपका आ जाएगा ऐसा कुछ। तो इसमें जाना आपको कुछ नहीं करना है, कुछ भी आप यहाँ पे जनरेट न्यू ईमेल कर दोगे तो ऑटोमेटिक कोई भी ईमेल आपको आ जाएगा। यहाँ पे आप जिस नाम से बनाना चाहते हो उस नाम को रख लो। उससे पहले क्या करना है, हमें एक काम करना है कि आपको अपने स्टार मेकर एप्लीकेशन पे जाना है एंड वहाँ पर बिना लॉगिन किए ही तो हम लोग यहाँ से अपना आईडी बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जनरेट न्यू ईमेल, अगर जनरेट न्यू ईमेल करोगे तो ऑटोमेटिक कोई सा भी ईमेल दे देगा आपको। यहाँ से आप चाहो तो डोमेन अगर चेंज करना तो डोमेन भी चेंज कर सकते हैं। बहुत सारे यहाँ पे डोमेन भी हैं, यहाँ पर देखोगे तो किसी पे भी आप क्लिक कर लो। एंड सबसे अच्छा चीज़ यहाँ पे मुझे ये लगता है कि हम लोग को बार बार जनरेट न्यू ईमेल या फिर क्रिएट नहीं करना पड़ता, जो भी हमको रखना है यहाँ पे लिख दिया एंड वन टू सिप करते जाना हम लोग को। तो यहाँ पे वन करके हम लोग कॉपी कर लेंगे एंड अपने स्टार मेकर एप्लीकेशन पे जाना है हमें। स्टार मेकर पे गए, मी पे क्लिक करो एंड मोर वेज पे जा कर के ईमेल पे क्लिक करना है, then sign up. Sign up पे गए एंड यहाँ पे नेक्स्ट क्लिक करना है। नेक्स्ट पे जा कर के अब सॉरी डन करके अब वापस से साइट पे जाना है एंड यहाँ पे रिफ्रेश पे क्लिक करना है। रिफ्रेश पे क्लिक करोगे आप तो यहाँ पर देखो ब्लू कलर का एक आ गया मेल आ गया, तो इस पे जा कर के नीचे लॉगिन पे क्लिक करना है या फिर लिंक पे क्लिक करोगे तो ये वेरीफाई हो जाएगा, ये वाइट पेज आ जाता है। तो वेरीफाई हो गया, वापस स्टार मेकर पे जाएंगे एंड यहाँ पे पासवर्ड को लिखना ज़रूरी नहीं है, पेस्ट कर दिया, डन कर दिया। पासवर्ड में बोलते हैं नंबर होना चाहिए, अल्फ़ाबेट होना चाहिए, ये सब होने चाहिए। तो यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट करो एंड सेव करो, क्योंकि ये हमारा tracking id है तो इसमें जो स्टार्टिंग में जो फॉलोअर्स देते हैं, फॉलोइंग्स देते हैं, इसको नहीं करना, इसको हटा देना आपको। हमें जिनको फॉलो करना है या फिर जो लिस्ट के लोग हैं उनको ही हमको फॉलो करना है, बाकी फोर्टी नाइन आईडी से। और कैसे करना वो मैं बताऊंगा अभी, जो जानते वो तो जानती है। यहाँ पे नेक्स्ट किया, नेक्स्ट करके अब ये देखिए हमारा जो फर्स्ट आईडी है, ये tracking id हमारा होगा। इसका यूज़ कैसे करना है हम देखेंगे। पहले तो जहाँ पे सॉन्ग सर्च करते हो वहाँ पर जाना है एंड जो हमको फॉलोइंग लिस्ट वाली आईडी मिली थी ग्रुप में, उसको यहाँ पे पेस्ट करना है। यहाँ पे पेस्ट करते हैं एंड सर्च। यहाँ पे 89 लोग हैं, 89 लोगों को हमको फॉलो करना है। ये हमारा फर्स्ट आईडी है, tracking id. Tracking id क्या होता है वो मैं बताता हूँ आपको थोड़ी देर में। 49 लोगों को फॉलो करना। अभी रिसेंट में क्या हुआ है, ये रूल आया है कि एक साथ आप सिर्फ 50 लोगों को फॉलो कर सकते हैं। तो हम लोग सिर्फ 45 लोगों को फॉलो करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं, काउंट करते हैं। ये हो गया हमारा फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ एंड ये हुआ फिफ्थ, यानी 45 लोग। ठीक है, अब हमको 10 से 15 सेकंड रुकना होगा। क्यों ऐसा? क्योंकि यहाँ पे 10 से 15 सेकंड रुकना पड़ेगा आपको, तभी जाके आगे के लोगों को फॉलो कर पाओगे। नहीं तो क्या आएगा, ऑपरेशन फ्रिक्वेंट, क्योंकि हर किसी को यही दिक्कत हो रही कि ऑपरेशन फ्रिक्वेंट आ रहा है 50 के बाद, 50 के बाद। तो उस चीज़ से बचना है अगर, तो अगर आप 10 को एक बार में फॉलो कर रहे हो तो 40 लोगों को फॉलो करो एक बार में, अगर 9 को फॉलो कर रहे हो तो 45 फॉर सेफ। देखिए 10 सेकंड तो हो चुका है, तो अब आगे के लोगों को फॉलो करते हैं। तो आगे में करते जाते हैं। 1 हो गया, 2, 3, 4 एंड यहाँ पर रुक गया, इसके आगे नहीं हो रहा, क्योंकि अगर 90 होता तब उसके आगे हमें फिर 90 पे रुकना पड़ता। तो यहाँ पर हो गया हमारा जो फर्स्ट आईडी, ये tracking id हमारा बन गया। तो अब tracking id बन गई तो इसको हम लोग कॉपी कर लेंगे tracking id को। ठीक है, अब इसको लॉग आउट कर लेंगे। अब इसका काम क्या है tracking id का, कि ये जो आईडी है इस आईडी को जो हम लोग बाकी के 49 ID, second, third, fourth, fifth ऐसे लेके 50 तक जो हम लोग आईडी बनाएंगे, उनसे हम लोग अपने फर्स्ट आईडी को फॉलो करेंगे, जिससे हम लोग जब भी जब report देते हैं तो tracking id में हमारा फर्स्ट आईडी को ही देना होता है। Tracking id को अब क्या करना है, अब हम लोग लॉग आउट में ही यहाँ पे सर्च कर लेंगे tracking id को। इसका यूज़ कैसे होगा मैं बता दूंगा। पेस्ट कर दिया, एंड यहाँ पे देखिए हमारा जो फर्स्ट आईडी था ये आ गया है। अब इसको पहले फॉलो पे क्लिक करेंगे, देन फॉलोइंग पे। जब आप फॉलो पे पहले क्लिक कर देते हो ना तो ऑटोमेटिक जब आईडी बनेगी तो फॉलो हो जाता है। अब हम लोग वापस जाते हैं अपने एप्लीकेशन पे। उससे पहले एक और काम मैं बता रहा था, क्योंकि हम लोग अब नेक्स्ट बनाने वाले हैं सेकेंड थर्ड सेकेंड और थर्ड आईडी बनाएंगे, तो ये सेकेंड ट्रिक मैं बता रहा हूँ जो ट्रिक मैं यूज़ करता हूँ। तो यहाँ से कुछ चेंज करते हैं। इसमें हमको दो एप्लीकेशन का जरूरत पड़ेगा, एक स्टार मेकर जो कि अभी हम लोग बना रहे थे वैसे ही बनाना है स्टार मेकर, और एक और एप्लीकेशन कोई भी आप रख लो। तो यहाँ भी हम लोग क्या करेंगे, लॉग आउट में ही सर्च कर लेंगे जो हमारी एस आई डी थी, इसको पेस्ट कर दिया एंड सर्च कर लिया। चलो अब क्या करते हैं, हम लोग वापस जाते हैं ब्राउज़र पे अपने, यहाँ पे सेकंड आईडी बनाएंगे। यहाँ पे क्लियर किए वन को एंड टू को कॉपी कर लिए, स्टार मेकर पे जाना है हमें, पेस्ट किया, नेक्स्ट। अब इसको वेरीफाई कर लेते हैं, यहाँ पे रिफ्रेश पे क्लिक कीजिए। ये हो गया डन। अब वापस स्टार मेकर पे आना है आपको एंड जो प्रोसेस था वो प्रोसेस आईडी बनाने का सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे हम लोग। पेस्ट करते गए, डन। नो ये सेकेंड आईडी है तो ये ज़रूरी नहीं कि इनको अनफॉलो करना हो, इसको रहने दे सकते हैं। अब ये फॉलोइंग लिस्ट आ गई। यहाँ पर देखिए कुछ चीज़ मैं बता रहा हूँ कि ये लिस्ट था। अब हम लोग बार बार काउंट नहीं करेंगे, सेकेंड आईडी में हम लोग एक बार काउंट करेंगे, देखेंगे कहाँ पे हमारा फोर्टी फाइव लोग रुक रहे हैं, उसके बाद हम लोग याद रखेंगे। जैसे अभी देखते हैं, वन हो गया, टू, थ्री, फोर एंड ये आया हमारा फिफ्थ। ठीक है, फिफ्थ में अब हम लोग यहाँ पे या तो 10 से 15 सेकेंड रुक जाएंगे, फिर इसको यूज़ करेंगे। और एक चीज़ और कि यहाँ पर हम लोग हर बार काउंट नहीं करेंगे 1 2 3 4 5, क्योंकि 200 लोगों को फॉलो करना रहेगा तो बार बार गिनते गिनते हमारा मुंह थकेगा। तो यहाँ पे किसी का नाम ध्यान रख लेंगे, जैसे वीआईपी ऑफिशियल हो गया, सत्या हो गया, तो ध्यान रखते हैं कि सत्या को हम लोग को ध्यान रखना कि जब भी हमारा सत्या आएगा वहाँ पे रुक जाना है 45 पे। तो ये टाइम को हम लोग यूज़ कर लेते हैं, जो हमारा जो 10 से 15 सेकेंड है। तो हम लोग अपने जाते हैं सेकेंड जो एप्लीकेशन है वहाँ पर जाना है। एंड सेम उसी तरह से आपको क्या करना है कि इस आईडी को जो था फर्स्ट आईडी, tracking id को सर्च करना है। यहाँ पे tracking id को सर्च करोगे, देन यहाँ पर फॉलो पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ फॉलोइंग पे क्लिक करके आईडी क्रिएट करनी सेम तरीके से। एंड या तो चाहे हम लोग यहाँ से डायरेक्टली भी कर सकते हैं, यहाँ पे 3 लिख देते हैं 2 की जगह पे एंड नेक्स्ट कर दिया। ये ट्रिक मैं यूज़ करता हूँ, एक साथ 10-10 आईडी का भी मैं वेरिफिकेशन कर लेता हूँ, वो आपको धीरे धीरे समझ में आ जाएगा। यहाँ पे 3 लिखना है एंड रिफ्रेश पे क्लिक करना है, क्योंकि अभी 3 आईडी का हम लोग वेरिफिकेशन भेजे तो यहाँ पे देखिए 3 आईडी का वेरिफिकेशन आ गया है। अब वेरिफिकेशन यहाँ पे हो चुका है, तो यहाँ पे सेम पासवर्ड वगैरह डालना है, नेक्स्ट क्लिक किया। अब हम लोग बिना काउंट किए करेंगे। रुकना है हमें कहाँ, सत्या पे रुकना है। अगर 90 से ज़्यादा लोग रहेंगे तो सेकंड पर्सन का भी नाम याद रखना पड़ेगा, पड़ेगा क्या, याद हो जाता है ऑटोमेटिकली। ये देखिए सत्या का आ गया, तो यहाँ पर हम लोग रुक जाएंगे। अब क्या करेंगे, वापस हम लोग फर्स्ट आईडी पे जाएंगे एंड फॉलो करेंगे बाकी रेस्ट को। यहाँ पे आपका ऑपरेशन फ्रिक्वेंट ना के बराबर, ना एकदम होगा ही नहीं ऑपरेशन फ्रिक्वेंट, क्योंकि मैं भी बनाता हूँ, कभी कभी 2 से 3 दिन में एक बार हो जाता है, ऐसे ऑपरेशन फ्रिक्वेंट नहीं होता। अगर ऑपरेशन फ्रिक्वेंट हो भी जाता है तो ये जो सीरीज़ बना रहे हैं ना, आप वापस से लॉगिन करके उसमें आप कर सकते हो, वापस से लॉगिन करके आप बाकी लोगों को फॉलो कर सकते हो आफ्टर 5 मिनट्स।
ये फॉलो हो गए। आगे रहते तो आगे भी करते। अब ये हो गया, अब इसके आगे इधर भी फॉलो कर लेंगे, फिर लॉग आउट करके उसके बाद फोर्थ फिफ्थ आईडी बनाते हैं हम लोग, फिर फिफ्थ सिक्स बनाते हैं, सिक्स सेवन्थ बनाते हैं, ऐसे ही करके फिफ्टी आईडीज़ बनाते हैं। तो ये दो ट्रिक है, ये दो ट्रिक से आप कर सकते हो। हाँ, तो इसके बाद जब आईडी क्रिएट हो जाती है जो नए मेंबर्स उनके लिए, तो जब आईडी फिफ्टी आईडीज़ बना लेते हो तो वहाँ पे tracking id देनी होती है report में। तो वो कैसे report देना है वो मैं बताता हूँ। ये कंप्लीट हो गया। तो आपको जो भी ट्रिक अच्छा लगता है, या फिर आप दस से पंद्रह सेकंड वेट करो, या फिर एक साथ दो आईडी बनाओ, वहाँ पे आपका दस से पंद्रह सेकंड जो वेट करते हैं वो कहीं दूसरे आईडी में यूज़ हो जाएगा। हाँ, एक चीज़ और, मैं क्यों बोल रहा था कि tracking id को फॉलो करना है, देखो जो आपने आईडी बनाई है ना सेकेंड थर्ड, वो फॉलोअर्स में शो करेंगे टू थ्री फोर ऐसे करके फिफ्टी आईडीज़ यहाँ पे फोर्टी नाइन आईडीज़ फॉलोअर्स यहाँ पे शो करेंगे, जिससे हम लोग चेक कर सकते हैं। तो report कैसे करना वो मैं बता रहा हूँ। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जाना है इस आईडी के, इस आईडी को कॉपी कर लेना है। वैसे कॉपी तो होगा ऑलरेडी आपके पास, कॉपी कर लेना है एंड आपको यहाँ पे report देनी है। जैसे मानकर चलो हमें report देनी है यहाँ पे, तो क्या करेंगे, यहाँ पे आज का डेट लिखेंगे। डेट आज का जो भी होगा, तो डेट आज हो गया ट्वेंटी एट में, ठीक है, ट्वेंटी एट में, ठीक, फिफ्टी आई डी स्टार, ओके। अब क्या लिखना है, आपकी जो मेन आईडी होगी, मेन आईडी जो भी होगा आपका, जिस आईडी को रखा गया है, मान लेते हैं संतोष है, ठीक, मेन आईडी है। अगर आप अपनी मेन आईडी के साइड देना चाहते हो वो भी दे सकते हो। उसके बाद क्या है, मेन आईडी के बाद हमको क्या लिखना है, tracking id. Tracking id में क्या है, इसको जो पहली वाली जो आईडी थी उसको हम लोग tracking id कहते हैं। तो tracking id में हमारा जो था उसको पेस्ट कर देंगे। अब tracking id के बाद हमारा जो सीरीज़ है, मान लेते जो सीरीज़ बनाए थे वो सीरीज़ का यहाँ पे लिख लेते हैं नाम, H T E I F F जो भी था, ब्रैकेट में कर दिए वन टू फिफ्टी, ओके, ये हो गया। और इसके अलावा आपको वैसे कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली यहाँ पे report सेंड कर सकते हो। ये आपका report सेंड हो गया। ऐसे ही आपको report देनी है, आप इसमें डिज़ाइन मारो या जो मारना मारो, लेकिन बेसिक इतनी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, ओके। तो हमारा वीडियो इतना ही था। अगर आपको कुछ भी दिक्कत होगा तो आप कमेंट बॉक्स में बता देना।